Hello student, welcome to tashuacademy। आज के इस वीडियो लेक्चर में शुरू करते हैं फाइनेंशियल एंड Banking Awareness, जिसका पार्ट 9 है। ऑलरेडी 8 पार्ट अपलोड किया चुका है, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, या आप Financial Awareness के प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं। ये वीडियो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रिवीजन के तौर पे आप लोग इन वीडियो को कई बार देख सकते हैं। पार्ट 9 जिसमें हमने N E F T, R T G S, I M P S से कुछ सवाल, कुछ क्वेश्चन लिए हैं जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आने की पूरी संभावना है। जो स्टूडेंट आज चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही लगा बेल आइकन प्रेस कर दें जिससे उन्हें लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिले। वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा। चलिए शुरू करते हैं आज का Financial Awareness।
स्टूडेंट, सबसे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए जो इस एग्जाम की प्रिपरेशन करते हों। What does S stand for in S F M S in relation to NEFT payment method? जो निफ्ट पेमेंट का पेमेंट होता है ना, उसमें जो एक रिलेशन होता है एस एफ एम एस का, उसमें एस का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है। जिनको एस एफ एम एस का पूरा नाम पता हो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर करके बताएँ कि एस एफ एम एस का पूरा नाम क्या होता है। ठीक है, जिनको अगर फुल फॉर्म पता है तो इसका आंसर दे पाएंगे कि इनमें से एस क्या स्टैंड करता है, जो हम पेमेंट निफ्ट के थ्रू करते हैं, ठीक है, उसमें इनका रोल होता है। तो यहाँ पे इसका आंसर होगा स्ट्रक्चर्ड। ठीक है, स्ट्रक्चर्ड, एस फॉर स्ट्रक्चर्ड होता है। और पूरा नाम आप कमेंट में करके बताइए। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं थोड़ा सा एफ एम एस के बारे में। और ये बिल्कुल सिमिलर होता है स्विफ्ट के। आप लोगों ने स्विफ्ट का भी नाम सुना होगा, ठीक है, स्विफ्ट का नाम पता है अगर जिनको तो कमेंट में करके बताएं कि स्विफ्ट का पूरा नाम क्या है। तो दोनों का थोड़ा थोड़ा डिटेल देखेंगे और बाकी इसका आंसर ये हुआ स्ट्रक्चर्ड। स्टूडेंट जिन्होंने कमेंट में एस एफ एम एस का पूरा नाम बता दिया है उनके लिए बहुत थैंक्स, क्योंकि उन्होंने पढ़ा है और उन्होंने बताया है। जिनको नहीं मालूम है वो लोग यहाँ से नोट कर लें। स्ट्रक्चर्ड फाइनेंशियल मैसेजिंग सिस्टम होता है ये पूरा नाम एफ एम एस का, और आपको पता भी होना चाहिए क्योंकि काफ़ी सारे 2 3 4 काफ़ी फुल फॉर्म पूछ लिए जाते हैं छोटे छोटे, और वहाँ पे काफ़ी कन्फ्यूजन होती है जो बताना काफ़ी मुश्किल होता है। तो इन सब चीज़ों को रिवीजन बूस्टर की तरह आप यूज़ करिए और कहीं नोट करिए जहाँ पे आप रेगुलरली या वीकली आप उसको रिवीजन कर पाएँ, जिससे आपका अच्छा सा हर चीज़ बहुत अच्छे से तैयार हो। तो देखिए एफ एम एस का रोल क्या होता है, जैसे स्विफ्ट होता है, स्विफ्ट का यहाँ पूरा नाम लिखा हुआ है society for world wide interbank financial telecommunication. Society SWIFT जो होता है वो क्या होता है, जैसे दो बैंक हैं या दो कोई चीज़ें हैं ना, उनके बीच क्या करता है, टेलीकम्युनिकेशन का जो है पूरा पूरा रोल प्ले करता है। वैसे स्विफ्ट एस एफ एम एस होता है जो हमारा ई एफ टी होता है, जिसको इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र या R T G S real time gross settlement, gross settlement या delivery versus payment यानी डीबीपी या centralise fund management system CFMS या आप निफ्ट कह लो, इनके थ्रू जो भी मतलब एक बैंक से या किसी को पेमेंट होता है या इंटर बैंक से इंट्रा बैंक में पेमेंट होता है ना, तो उन दोनों के बीच में क्या करता है, ये होता है एक सिक्योर मैसेजिंग फैसिलिटी, ठीक है, जो प्रोवाइड करता है, सिक्योर मैसेजिंग स्टैंडर्ड डेवलप करता है ये, तो काफ़ी सिक्योर होता है, जिससे काफ़ी मतलब चीज़ों की दिक्कत नहीं आती है इन सब पेमेंट को करने के लिए। बस इसमें इतना ही ध्यान रखें, बाकी और इसमें कोई बहुत नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, इतना सफिशियंट है। स्टूडेंट यहाँ पे क्वेश्चन नेफ्ट की बात कर रहा है, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र, जिनको इसका फुल फॉर्म पता है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, जिससे उनका एक बार फिर से रिवीजन हो जाए। What is the maximum limit per transaction in NEFT, ठीक है, नेफ्ट में जो लिमिट है ना, अपर लिमिट जो है, मैक्सिमम लिमिट कितनी है, तो इसमें कोई लिमिट नहीं है, चाहे वो मैक्सिमम की बात कर रहा हो या मिनिमम की बात कर रहा हो, दोनों में कोई लिमिट नहीं है। सीधा सीधा आप जब नेफ्ट की बात होगी, ठीक है, वहाँ पे आप कह सकते हैं there is no lower upper value limit, ठीक है, यहाँ पे कोई इसकी वैल्यू लोअर लिमिट जो भी हो, मैक्सिमम पूछे या मिनिमम पूछे तो कोई नहीं है, आप कितने तक का जो है फंड ट्रांसफ़र इससे कर सकते हैं। और ये मतलब बैंक से, बैंक ब्रांच, बैंक ब्रांच से भी आप जो है इसका ट्रांजैक्शन कर सकते हैं।
नेफ्ट के थ्रू आप अकाउंट टू अकाउंट ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं, अकाउंट टू अकाउंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं, यानी जो रिमीटर होता है और जो बेनिफिशरी होता है दोनों के पास एक अकाउंट होना ज़रूरी है नेफ्ट पेमेंट के लिए। यहाँ पे आरबीआई ने 2005 में 2005 में नेफ्ट को ऑपरेशनलाइज किया था 2005 में, तब से ये फंड ट्रांसफ़र के लिए काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म माना जाता है। स्टूडेंट यहाँ पे क्वेश्चन आईएफएससी की बात कर रहा है, आईएफएससी कोड की बात कर रहा है। क्वेश्चन है हाउ मेनी डिजिट्स, ठीक है, कितने डिजिट होते हैं आईएफएससी में। आईएफएससी का पूरा नाम आप कमेंट में करिए। पूरा नाम होता है Indian financial system code, Indian financial system code. ये एक अल्फ़ा न्यूमेरिक कोड होता है, ठीक है, अल्फ़ा न्यूमेरिक कोड होता है। और इसमें कितनी डिजिट होती है ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। 9 डिजिट होती है, 15 डिजिट होती है, 10 डिजिट होती है, 11 डिजिट होती है, 12 डिजिट, डिजिट होती है। तो इसमें टोटल डिजिट जो होती है वो होती है 11 डिजिट, ठीक है, टोटल 11 डिजिट का होता है ये। और ये एक अल्फ़ा न्यूमेरिक कोड होता है। जब आप जैसे निफ्ट के थ्रू अगर आप पेमेंट कर रहे हैं ना, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र के थ्रू अगर आप पेमेंट कर रहे हैं, तो उसमें क्या करता है, एक पार्टनरशिप जैसे मतलब किसी प्रोसेस में कर रहे हैं तो एक बैंक की शाखा के लिए ये मतलब आइडेंटिफिकेशन होता है, पहचान होता है, ठीक है। टोटल 11 नंबर का होता है। जैसे मैं अगर आपको एक एग्जांपल दूं तो कैसे होता है ये देख लीजिए। जैसे है, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ P N B N double zero
वन फोर नाइन सेवन सिक्स, ठीक है। ये होता है टोटल आईएफएससी नंबर किसी बैंक का। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो फोर कैरेक्टर होते हैं वन टू थ्री फोर, ये किसको रिप्रेजेंट करते हैं? पहले फोर कैरेक्टर जो होते हैं वो बैंक को रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे आप देख रहे हो यहाँ पीएनबी यानी पंजाब नेशनल बैंक की बात कर रहा है, ठीक है, बैंक के नाम को रिप्रेजेंट करते हैं। और जो यहाँ पे पांचवा वर्ड होता है यानी वन टू थ्री फोर, फाइववां जो वर्ड होता है वो हमेशा जीरो होता है। तो ये भी ध्यान रखें, क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो आईएफएससी कोड होता है उसमें फिफ्थ नंबर का जो नंबर होता है, ठीक है, जो मतलब कोड होता है फिफ्थ नंबर का, वो क्या होता है? तो वो हमेशा जीरो होता है, ऑलवेज जीरो होता है। जो पांचवा नंबर का जो कैरेक्टर होता है वो जीरो होता है। और जो अंतिम छः ये कैरेक्टर होते हैं ये बैंक की शाखा को रिप्रेजेंट करते हैं, यानी जो ब्रांच है, ठीक है, ब्रांच को रिप्रेजेंट करते हैं। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, पहले जो चार अक्षर हैं वो बैंक को रिप्रेजेंट करेंगे और जो बिल्कुल जीरो है वो बैंक के नाम को प्रेजेंट करता है। जो पांचवा अक्षर है वो बैंक के नाम को रिप्रेजेंट करता है कि बैंक का नाम क्या है। और जो लास्ट सिक्स डिजिट होते हैं वो बैंक की ब्रांच को बताता है। यानी चार जो है पहला वो बैंक का नाम बताएगा, पांचवा और जीरो है और अंतिम जो है बैंक का ब्रांच बताएगा। यानी पहले आप बैंक का नाम जान लोगे और बाद के जो सिक्स डिजिट हैं उसमें आप क्या जान पाओगे, बैंक का ब्रांच, ठीक है, ब्रांच जान पाओगे आप वहाँ पे। तो ये टोटल होते हैं आईएफएससी कोड जो इलेवन डिजिट के होते हैं, ग्यारह डिजिट के होते हैं, जिसमें पांचवा नंबर जो होता है वो जीरो होता है, ये भी ध्यान रखें। इसके पहले चार डिजिट जो होते हैं वो बैंक का नाम होता है और उसके बाद का जो छः डिजिट होता है वो होता है बैंक के ब्रांच का नाम, ठीक है। मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, उससे आपको ये पता चल जाता है कि ये बैंक की ब्रांच जैसे कहाँ पे है, ये आपको पता चल जाएगा, ठीक है। इसीलिए आईएफएससी कोड जो है किसी पेमेंट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। What is the minimum amount of money that can be transfer through R T G S? R T G S का पूरा नाम है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, ठीक है, ये भी आप कमेंट में करके लिख के बताएं। पूछ रहा है जो आर टी जी एस से पेमेंट होता है, ट्रांसफ़र होता है जो भी पेमेंट, उसकी मिनिमम अमाउंट क्या है, मिनिमम अमाउंट कितनी होती है इसकी? तो मिनिमम अमाउंट होती है दो लाख रुपए। यानी आर टी जी एस करना अगर आप है, आपको करना है तो कम से कम दो लाख रुपए से आप शुरू कर सकते हैं। मिनिमम जो है दो लाख से आप लोग आर टी जी एस कर सकते हैं। तो वहाँ पे मैंने आपको निफ्ट बताया था, एन ई एफ टी, और यहाँ पे आर टी जी एस, यानी नेफ्ट में चाहे वो अपर हो या लोअर हो, दोनों में कोई लिमिट नहीं है। यहाँ पे मिनिमम लिमिट कितनी है, दो लाख रुपए। NEFT works on the principle of which of the following, ठीक है, निफ्ट जो है इनमें से किस पर वर्क करता है? ग्रॉस बैच सेटलमेंट पे, डिफर्ड नेट सेटलमेंट पे, प्रियोरिटी नेट सेटलमेंट पे या डोमेन नेट सेटलमेंट में। तो यहाँ पे आंसर जो है वो है deferred net settlement. Deferred net settlement पे ही नेफ्ट वर्क करता है।
I M P S का पूरा नाम आप लोग कमेंट में करके बताइए। I M P S is function through which of the following. जो I am P S का फंक्शन है ना, वो इनमें से किसके थ्रू चलता है, किसके किस पर मतलब वो बेस्ड होता है, किस पे काम होता है? ई सी एस पे, ई एफ एस पे, या एन एफ एस पे, या आर टी जी एस पे। तो I am P S का पूरा नाम है इमीडिएट पेमेंट सर्विस। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आप नोट कर लें, इमीडिएट पेमेंट सर्विस, जिसे दो है दो हज़ार दस में लॉन्च किया गया था, 2010 में इसे लॉन्च किया गया था। और I am P S जो है आपके मोबाइल फ़ोन से भी ट्वेंटी फोर बाई सेवन, ठीक है, आप अपने फ़ोन से भी twenty four by seven fund transfer कर सकते हैं, इंटर बैंक इलेक्ट्रॉनिक फंड आप इनसे भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं I am P S के थ्रू, ठीक है। I am P S के थ्रू आप जो है तुरंत पैसा ट्रांसफ़र करने का मतलब एक सबसे अच्छा डिवाइस है ये, काफ़ी अच्छे से मतलब इससे आप पैसा तुरंत जो है ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये बिल्कुल सिक्योर है और काफ़ी फैसिलिटी इससे आपको देखने को मिलती है। तो I am P S जो वर्क करता है वो काम करता है एन एफ एस पे, यानी national finance national financial switch इसको बोलते हैं, एन एफ एस को, ठीक है। इसका भी फुल फॉर्म याद रखें। तो इसी पे वर्क होता है I am P S का, ये ट्वेंटी फोर बाई सेवन उपलब्ध रहता है। नेशनल फाइनेंशियल स्विच होता है इसका फुल फॉर्म, इसे आप नोट कर लीजिएगा और जिनको पता हो वो कमेंट में करके भी इसका आंसर दें। What does N stands for in N U U P? N U U P में एन जो है उसका पूरा नाम क्या है? नेटवर्क है, न्यूट्रल है, नेट है, नेशनल है, कौन सा इसमें से आंसर होगा ये आप कमेंट में करके बताएं। और एन यू यू पी का पूरा नाम क्या है वो भी आप कमेंट में करके बताएं। तो यहाँ पे जो एन यू यू पी में एन जो स्टैंड कर रहा है उसका पहला नाम होगा नेशनल, और एन यू यू पी का पूरा नाम होता है national unified U S S D platform. इसे आप नोट कर लें, काफ़ी बार ये पूछा गया है, इसीलिए मैं आपको ये क्वेश्चन करवा रहा हूँ। National unified unified U S S D platform इसका पूरा नाम है। यहाँ पे जो यू एस एस डी है ये इसका भी पूरा नाम है, ये भी नोट कर लें। इसका नाम है अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डेटा, ठीक है, इसका भी पूरा नाम याद कर लें। ये दो सर्विसेज प्रोवाइड कराता है, एक हैज़ 99 हैज़ और दूसरा है, है स्टार, सॉरी यहाँ पे जो होगा ये दो जो सर्विस प्रोवाइड कराता है, ठीक है, अभी कोई मत लिखिएगा। ये जो कराता है वो कराता है स्टार डबल नाइन हैज़, ठीक है, एक सर्विस ये प्रोवाइड कराता है। दूसरी सर्विस जो प्रोवाइड करवाता है, मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, नोट कर लीजिए आप, यू एस एस डी, इसका पहले पूरा नाम आप लोग नोट कर लीजिए। इसका होता है unstructured supplementary service data, unstructured supplementary service data होता है। ये दो तरह की सर्विसेज प्रोवाइड कराता है, एक कराता है जो स्टार डबल नाइन हैज़, ठीक है, और दूसरा जो कराता है वो है star double nine star double nine hash, ठीक है।
यानी दो बार डबल नाइन स्टार होगा, हैश होगा, फिर डबल नाइन हैश होगा। देखिए स्टार डबल नाइन हैश जो होता है इसको स्टार्ट किसने किया था? एन पी सी आई ने किया था, एन पी सी आई, ठीक है। एन पी सी आई का पूरा नाम बताइए आप। इसने शुरू किया था और इससे क्या होता है, इस सेवा से क्या होता है, जो कस्टमर होता है वो मोबाइल फ़ोन से इतना डायल कर लेना, star double nine hash dial करके अपने मतलब मोबाइल से जब ये डायल करेगा तो उसको एक मेन्यू मिलेगा, ठीक है। मेन्यू के माध्यम से इसका लाभ उठा सकता है और इससे भी क्या कर सकता है, कुछ सर्विसेज होती हैं जैसे इंटर बैंक अकाउंट, ठीक है, बैलेंस ट्रांसफ़र, अपने बैलेंस को चेक कर सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट ले सकते हैं, फंड को ट्रांसफ़र कर सकते हैं और अपने इंटरनेट बैंक को देख सकते हैं, ठीक है। इससे स्टार डबल नाइन हैश जब आप मोबाइल फ़ोन से, रजिस्टर्ड फ़ोन से डायल करोगे तो आपको वहाँ मेनू मिलेगा और उनमें इतनी सारी सुविधाएँ दी जाती हैं। सेम टू सेम इस पर भी वही है, star double nine star double nine star double nine hash. यहाँ पे मैं फिर से लिख रहा हूँ star double nine star double nine hash, ठीक है। ये भी एक सेवा है जिससे भी आप क्या कर सकते हैं, जो कस्टमर होता है अपने बैंक खातों के साथ उसमें आप आधार जो नंबर होता है ना आपका, वो भी आप इसमें लिंक कर सकते हैं, वो भी जोड़ने की इसमें पूरी पूरी फैसिलिटी दी गई है। और ये सारी चीज़ें जो जीएसएम फ़ोन होता है ना उसी पे ये सारी चीज़ें काम करती हैं, जो हमारे जीएसएम सर्विस प्रोवाइडर होते हैं ना उसी पे ये काम करती है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें यूएसएसडी के द्वारा लॉन्च की गई थी, स्टार डबल नाइन हैश और star double nine star double nine hash, ये दोनों करके आप इन सब चीज़ें कर सकते हैं। स्टूडेंट यहाँ आपसे आरटीजीएस का पूरा नाम पूछा जा रहा है तो आप बिल्कुल कमेंट में करके बताएं और काफ़ी इजी है। Real time gross settle, real time gross settlement होता है इसका आंसर, ठीक है। आरटीजीएस, आरटीजीएस हो गया, नेफ्ट हो गया, नेफ्ट हो गया, एनएफएस हो गया, ठीक है। इन सबके फुल फॉर्म काफ़ी एक अपने रजिस्टर के पेज पे लिख लें और इसे बार बार लर्न करते रहें। ये काफ़ी बार पूछे जाते हैं जिसमें काफ़ी कन्फ्यूजन होता है, किसी एक वर्ड का पूछा पूछता है या पूरा पूछता है, तो यहाँ पे होगा real time gross settlement. Student यहाँ पे जो नेफ्ट है ना उसका ईयर पूछ रहा है कि नेफ्ट जो है किस साल जो है शुरू किया गया है, in which year, in which year NEFT started in India. तो इंडिया में शुरू किया गया है ये 2005 में, 2005 से काम कर रहा है ये, 2005 में इसकी जो है शुरुआत की गई थी नेफ्ट की, ठीक है। स्टूडेंट यहाँ पे क्वेश्चन जो है वो आईएफएससी से है, ठीक है। इसका पूरा नाम मैं आपको बता भी चुका हूँ, एक क्वेश्चन आपसे कराया भी जा चुका है और इसका फिर से यहाँ पे आप लोग कमेंट में करके बताइए कि आई एफ एस सी का पूरा नाम क्या है, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है कि आई एफ एस सी में जो होते हैं टोटल 11 डिजिट होते हैं, मैं आपको बता चुका हूँ। और इसमें से ये पूछा जा रहा है कि जो जीरो होता है ना उसमें, ठीक है, जीरो होता है वो कौन सा डिजिट होता है। देखिए यहाँ पे कई तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। मैंने अभी आपको बताया था कि डायरेक्टली आपसे पूछा जाता है कि जो जीरो होता है वो कितने नंबर पे होता है, तो वही क्वेश्चन सेम आपसे पूछ लिया गया है यहाँ पे। तो जो जीरो होता है वो फिफ्थ नंबर पे होता है, ये ध्यान रख लीजिए। पहले फोर डिजिट क्या होता है, वो बैंक का नाम होता है। एफएससी में हम बात कर रहे हैं, बैंक का नाम जैसे हो जाएगा किसी बैंक का नाम, और पांचवा अक्षर जो होगा वो जीरो होगा, और बाकी जो लास्ट में छः होंगे वो ब्रांच को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। ये मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ पे एक चीज़ आप लोग और जान लें, एक कोड होता है M I C R, M I C R होता है जिसको हम लोग बोलते हैं मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन, ठीक है, magnetic, magnetic ink character recognition बोलते हैं। ये टोटल नाइन डिजिट का कोड होता है। यही दोनों साथ इन दोनों कोड को लिख लें आप, इससे आपको लर्न करने में काफ़ी ईजी हो। ये टोटल नाइन नंबर का होता है, और ये जो आई एफ एस सी होता है वो अल्फ़ा न्यूमेरिक होता है, और M I, M I C R जो होता है वो केवल न्यूमेरिकल कोड होता है, ठीक है। इसमें केवल न्यूमेरिक वर्ड होते हैं। तो टोटल नाइन होते हैं, तो ये भी थ्री, थ्री और थ्री, तीन पार्ट में डिवाइड होते हैं, ठीक है। पहला तीन जो होता है वो बैंक के सिटी को बताता है, सिटी को बताएगा, और जो दूसरा थ्री होता है वो ब्रांच बताएगा, और जो तीसरा थ्री होता है वो बैंक का, यहाँ पे जो तीसरा होता है वो ब्रांच को डिनोट करता है, ठीक है। तीसरी जो नंबर होती है इनकी डिजिट होती है वो ब्रांच बताता है। जैसे पहला थ्री क्या हो गया, टोटल नाइन डिजिट होता है इसमें, ठीक है। जो पहला थ्री डिजिट होता है वो सिटी को बताता है कि सिटी में आपका बैंक है। जो दूसरा तीन नंबर होता है वो बताता है कि बैंक का नाम क्या है, और जो तीस लास्ट में जो थ्री होता है तीन डिजिट का होता है वो ब्रांच को बताता है, यानी किस शहर में है, कौन सा बैंक है और उस बैंक का ब्रांच क्या है, ये एम आई सी आर से पता चल जाता है, जो टोटल नाइन डिजिट का होता है। तो मैंने यहाँ आपको आई एफ एस सी का भी पूरा कोड बता दिया है, एम आई सी आर का भी बता दिया है। इन सब चीज़ों को एक साथ नोट कर लें जिससे आपको लर्न करने में काफ़ी आसानी हो, ठीक है। तो बस स्टूडेंट आज के वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all. Channel को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिलेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। Thank you for watching.